नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूस में आपका स्वागत है आज याने की 17 जन्वरी को स्री गुरु गोविन सिंग जी की जनती है से में आज बिहार के राजेपार, राजेंदर विश्वनात, आरलेरकर और बिहार के मुख्यमंतरी, नितीश कुमार के द्वारा बिहारा और देशवासियों विशेशकर सीख समुदाई के लोगों को प्र प्रेम, एक्ता और भायचारा की भावना के साथ सच्चाई की राह पर चलने की प्रेड़ना मिलती है स्री गोविन सिंग जी के प्रकास पर्व में देश विदेश से भाग लेने बिहार आये सभी श्रद्धालों का मेहारदिक अभिनांदन करता हूँ वही मुख्य मंतरी नितीश कुमार के द्वारा कहा गया कि स्री गुरु गोविन सिंग जी महराज का जीवन संघर स्याग एवं बलिदान की अनुपम गाथा है सत्य निस्ठा, स्वाविमान, राष्टर प्रेम तिथा सामाजिक समरस्ता सही परिपुर्ण उनका जीवन संघर मानपता के लिए प्रेडना दाई है बेहार स्टार्टप पुरुसकार 2024 मिला इस कंपनी को स्टार्टप दिवस के मौके पर अधिवेशन भवन में आयोजित हुए समारों में राजे सरकार के उद्योग मंत्री के द्वारा अलग-अलग 12 छेत्रों में बहतर काम करने वाले स्टार्टप कंपनियों को पुरुसकार भी प्रिदान किया गया बता दे कि उद्योग मंत्री के द्वारा बेस्ट स्टार्टप ऑफ दे इयर कंपनी का पुरुसकार मोडिवाइजर प्राइवेट लिमिटेड को दिया गया है जो की स्वास्ते के छेत्र में काम करता है इसके अलावा बेस्ट महिला नर्तुवाली स्टार्टप का पुरुसकार ग्रामस्री किसान प्राइवेट लिमिटेड को दिया गया बहिक्रिसी के छेतर में बेस्ट स्टार्टप का पुरुसकार एग्रिक्स एग्रोटेक को दिया गया है सूशना प्रोदगी के छेतर में बस स्टार्टप पुरुसकार गौदरिका डिजिटल लेवर प्राइवेट लिमिटेड को मिला है इकॉमर्स के छेतर में फ्लोएपिस, इवीकल के छेतर में इलक्टरिक ऑटोमोटिव, खादे प्रिसंसकरन के छेतर में गोरॉल, फूर्स एन वेवरेज, हल्थ टेक में कोगनो, स्मेड, लेबरोटरीज और टेक्नोलोजी एवं ग्रोन के छेतर में सर्वस सुधाएं प्राइवेट लिमिटेड को बस स्टार्टप पुरुसकार मिला है बायोमेट्रिक जांच में फरजी, BPSC सक्चिका गिरफतार, इन दिनों सिक्चा विभाग के द्वारा बिहार लोग सीव आयो की ओर से ली गई प्रतम चरण की सिक्चक बहाली परिच्छा से चरंद सक्चकों का थम इंप्रेसन का मिलान करने का काम किया जा रहा है इसे कड़ी में बीतर दिन बेगुसराई में अंगूठा निशान के दौरान एक फरजी सक्चिका को गरफतार किया गया है बता दे कि थम इंप्रेसन के मजस्ट्रीट फरहान दानिश के दौरा सक्चिका को मरिला कर्मियों के मातिहम से पकर कर जला सिक्चा दिकारी को सौब दिया गया है फाइलेरिया से बचाओ के लिए 7.5-7 करोड लोगों को मिलेगी दवा राज्य के 24 जिलों में आगामी 10 फरवरी से MDA डाउन चलाकर फाइलेरिया से बचाओ के लिए प्रदेश के 7.5-7 करोड लोगों को दवा खिलाने का काम किया जाएगा ऐसे में सभियान के सफलता को लेकर बीते दिन मंगलवार को स्टेट टास्क फोर्स की बैठा कायोजित की गई जिसमें राज्य स्वास्त समीती के अपर कारे पालक निदेशक सुहर्स भगत के द्वारा कहा गया कि पिछले MDA डाउन में जिन जिलों में दवा सेवन कम हुआ है वहां विसेश रणीती बनाकर सभियान को करने की जरूरत है वहीं सभियान को सफलता मिल सके इसके लिए स्वास्त विभाग के साथ अन्य विभाग को भी सहयोग करने की जरूरत है इसके साथ इन्होंने इस कारी को करने के लिए सिक्षा विभाग एवं पंचाईती राज से विसेश सहयोग की अपील की है वहीं इसके अलावा उनके द्वारा जिविका पी एच इडी एवं अनिसायोगी विभागों की सहायता लेने की भी बात कही गई है तदकालिन इंस्पेक्टर कुमार अमिताब को डीजी पी ने किया बरखास्त बिहार के मजपरपुर के मोतीपुर थाना के तब कालिन इंस्पेक्टर कुमार अमिताब को शिराब तसकरी और माफिया के साथ मिली भगत के आरोप में डीजी पी आरस भटी के द्वारा बरखास्त कर दिया गया है बता दे कि कुमार अमिताब को पटना की मदनिशेर टीम के द्वारा पकड़ा गया था और उनके घर से छापिमारी के दौरान भारी मात्रा में शिराब और 96,700 रुपे भी बडामत किये गया थे जिसके बाद टाइरी को लंबित रखने और पच्रुखी पंचायत की मुख् पटनात राय से सांट गाठ होने के आरोप में उन पर विभागे जान सुरू की गई जिसको लेकर पटना मुख्याले के दौरा प्रस्विग्यप्ति जारी कर यह जानकारी दी गई कि कुमार अमिताब के खिलाफ शिवर, SP और तरहुत, IG की रिपोर्ट में उन पर लगे आर रोप सही पाए गये हैं जिसके बाद अब कुमार अमिताब को DGP के द्वरा बर्खास्त कर दिया गया है चुटे टोलो में जल्द पूरी होगी हर घर नलका जल योजना PHED मंत्री ललत यादव के द्वरा जानकारी देते वे बताया गया कि राज्ये के 10,000 छुटे टोलो में भी जल्द ही हर घर नलका जल योजना के शिरवात होने वाली है वैसे टोले जहां काम आधा अधूरा है ऐसे टोलो में भी इस काम को जल्द पूरा कर लिया जाएगा बता दे कि इन टोलो की संख्या 35,000 है वहें इस कारी को पूरा करने में 4,600 करों रूपे की लागत लगने वाली है मद निशेद उतपाद इवं निवंधन विभाग में भारी फेर बदर मद निशेद उतपाद इवं निवंधन विभाग में 8 उपायुक्त, 13 सहयक आयुक्त और 34 अधिक्छक सहित मद निशेद विभाग के 55 अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है और इसको लेकर अध प्रमोदित नारायन सिंग, केशव कुमार, प्रियर रंजन, विजय शेकर दूबे, रजणीश, विकेश कुमार, तारीक महमूद, प्रदीप कुमार, अमरता कुमारी, नीरज कुमार रंजन, नीरज कुमार, प्रेम प्रकास और संजीव कुमार का नाम शामिल है। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कड़ीब धाइी करोड विद्यार्थियों में 49% विद्यार्थी ही ऐसे हैं जिनके डेटा को पूड़ा करने के लिए लगतार नरदेश दिया जा रहा है आपके जानकारी के लिबता दे कि राजी के 91,957 स्कूलों में केवल 30,730 स्कूलों के प्रधाध्यापकों के द्वारा ही पोर्टल पर छात्रों और सक्षकों का डेटा अप्लोड किया गया है जिसमें सबसे कम वैशाली जिले में 4,7 सुपॉल में 15,3 नालंदा में 18,3 प्रतिशत विद्याथियों का ही डेटा पोर्टल पर अप्लोड किया गया है विहार के सभी जिलों के MIS प्रभारियों का वेतन बंद बिहार के सभी जिलों के MIS यानि की प्रबंधन सुशना प्रणाली में काम में लापरवाही को देखते वे उनके वेतन को बंद कर दिया गया है बता दे के MIS प्रभारियों के द्वारा चात्र चात्राओं सक्षकों का प्रोफाइल अप्लोड नहीं किया गया है ऐसे में अगर निर्धारित किये गया अल्टिमेटन तक इनके द्वारा काम नहीं क्याता है तो उन पर कारवाई करते वे उनके वेतन पर भी रोक लगा दी जाएगी और यह रोक तब तक लागू रहेगी जब तक की काम को पूरा ना कर लिया जाए लालो पुषाद जब चाहिए उन्हें हटाकर अपने बेटे को मुख्यमंत्री बना सकते हैं दोनों के बीच दील भी यही हुई है और उन्हें कहा गस्बार मकर सक्रांती पर नितीश कुमार राबरी आवाज गये लेकिन वहां किवल साथ मिनट रुके लालो पुषाद ने द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार को लेकर दिये बयान कि उनके उन्यासी विधायक है तो इस लिहाज से वे बड़े भाई हुए नितीश कुमार लालो यादव के आशिरवात सहीं मुख्यमंत्री है वहीं अब इस बयान पर 22 निर्मान मंत्री अशोग चौ की राजनिती नहीं की है नितीश कुमार ने बिहार में विकास की राजनिती की है एक बिहार कभी 26,000 करोड का था जो आज 2,68,000 करोड का हो गया है ये हमारे निता नितीश कुमार का कमाल है लालो यादव ने प्रान प्रतस्था में शामिल होने और सी बटवारा को लेकर किय सब कुछ क्लियर जडियू के नेता और बिहार सरकार में शामिल कई मंत्री यह कह चुके हैं कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी सीथ का बड़वारा कर लेना चाहिए जडियू के ये दिकजनेता भाजपा में होंगे शामिल अंकसान मोर्चा के सनक्षक सहपुर्व प्रत्याशी कौसर सिंग भाजपा में शामिल होने वाले हैं बता दे कि इनके द्वारा जडियू की सदस्यता से बीते सोंबार को इस्तफा दे दिया गया है बता दे कि दॉरान कौसर सिंग के साथ हजारों की संक्या में कारिकरता पठना पहुचेंगे कौसर सिंग के द्वारा दी गए जानकारी के नुसार वो और उनके कारिकरता गने कोड़ी की बज़ह से 18 जनवरी 2014 को ही दो पहर्ड में ही दोसों की संक्या में छोटी गारियों और दजनों की संक्या में बड़ी गारियों के साथ पठना पहुच जाएंगे अभ्यास सत्र के दौरान भारती टीम के साथ जुरे दिसपंथ आज यारी की 17 जनवरी को भारत और अफगानस्तान के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी स्रीज का आखरी और तीसरा मुकाबला बेंगलूरू में शाम 7 बजे से खेला जाने वाला है लेकिन इससे पहले अभ्यास सत्र के दौरान भारती टीम के साथ रिशब पंथ भी जुरे इस दौरान रिशब पंथ के दौरा भी नेर्स प्राक्टस की गए और उन्होंने रोहिस सर्मा और विराट कोली से भी मुलाकात की बता दे के रिशब पंथ और विराट कोली के बीच काफी देर तक बाद चीत हुई और खूब हसी मजाप किया आपकी जानकारी क्लिवता दी कि रिशब पंथ बरकमान में बेंगलुरू के NCA में रिहाब पर है दरसल रिशब पंथ सिरफ दौरगटा में बूरी तरह से घायल हो गये थे जिसके बाद उन्होंने क्रिकेट से दूरी बना ली थी वही अब उन्होंने अपनी प्राक्टिस जानी आज बिहार में क्या है पेट्रॉल डीजल के रेट बिहार में आज यहानी बुदवार को पेट्रॉल डीजल के रेट जारी के इसके बाद राज जानी पतना में आज पेट्रॉल 107.24 रुपे और डीजल कीमत 5.25 रुपे प्रति लीटर निर्थारित की गई है इसके साहथ ही गया वेपेट्रोनी कीमत 1.188 रुपे और डीजल कीमत 5.55 रुपे प्रति लीटर अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की और हमारा पहला सवाल है इंवेकल के छेतर में बस श्टार्ट अप्रूस कार किसे मिला है इसका सही उतर है उप्षने इलेक्ट्रिक ऑटोमोटिव अगला सवाल सभी जिलों के DPO और DEO को चात्र चात्राओं सिर्चकों और स्कूलों का प्रोफाइल अप्लोड करने के लिए कब तक अल्टिमेटम दिया गया है इसका सही उतर है उप्षन डी 25 चनवरी अगला सवाल से कितने प्रतीशत चात्रों का डेटा यू डायस पोटल पर अप्लोड हुआ है उप्षने 4.7 उप्षन बी 15.3 उप्षन सी 18.3 उप्षन डी में से कोई नहीं इसका सही उतर है उप्षन बी 15.3 उप्षन डी 25 फर वरी इसका सही उतर है उप्षन डी 10 फर वरी अगला सवाल मर्द निशे उत्पाद इवब निवन्दन विभाग में कितने अधिकारियों का तबादला हुआ है उप्षने 8 उप्षन B 13 उप्षन C 55 उप्षन D 34 इसका सही उतर है उप्षन C 55 बीते दिन हमारे दरा पूछिए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपने जवाब हमें हमारे comment section box में लिख कर दिया है जिन्होंने हमारे दरा पूछिए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है इसके साथ ही बरते हाज के सवाल की और राज का सवाल है आपके छेतर में हर घर नल का जल योजना का लाप मिल रहा है या रही अपना जवाब हमें हमारे comment section में लिख का जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लेखते रहे बिहारी में जर साथ ही अगर आप YouTube से देखरें चनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देखरें तो पेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद